हेलो नमस्ते दोस्तों, मैं उस रोज़ मेरे Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज आपको हम बिल्कुल कम दूध से, सिर्फ एक गिलास दूध से ही, एक कप दूध से ही बहुत ही गाढ़ी, बिल्कुल जो हमारी खुरचन वाली जो रबड़ी होती है ना, वो वाली रबड़ी बताना बताएंगे बनाना। और दोस्तों वीडियो पूरा एंड तक देखना, इसकी बिल्कुल भी मत कीजिए, नहीं तो पूरा वीडियो आपको अच्छे से समझ में नहीं आएगा। और ये बिल्कुल खुरचन टाइप की जो बिल्कुल गाढ़ी रबड़ी बनेगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही कम मैंने दूध का यूज किया है, तो ये दो कप दूध से बनाने वाले हैं हम ये रबड़ी। बहुत ही ज़्यादा जो हमारी खुरचन टाइप की रबड़ी होती है वो वाली गाढ़ी वाली रबड़ी। तो यहाँ पे मैंने ली है कढ़ाई। और दोस्तों वीडियो पूरा एंड तक देखना, इसकी बिल्कुल भी मत कीजिए, नहीं पूरा वीडियो अच्छे से समझ में नहीं आएगा। तो यहाँ पे दो कप मैंने लिए हैं दूध। तो यहाँ पे मैंने जितने दूध लिए थे उतना इसमें हम पानी डाल देते हैं। दो कप ही इसमें हम पानी का यूज करेंगे। दो से ढाई कप डाल दिए मैंने पानी के। तो यहाँ पे पानी भी डाल दिया है। यहाँ पे डेढ़ सौ ग्राम लिया है मैंने दूध वाला पाउडर। तो इससे हम बनाने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा शानदार स्वादिष्ट ये हमारी बिल्कुल खुरचन टाइप की रबड़ी, और बिल्कुल गाढ़ी रहेगी, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होगी ये। तो दोस्तों अब इसको हम जो दूध वाला पाउडर लिए थे वो बहुत ही ईजी तरीके से मार्केट में कहीं पे भी मिल जाता है। और इसको अब हम अच्छे से मिक्स कर, अच्छे से जैसे मिक्स कर लेते हैं। इसमें जैसे एक भी लम्स नहीं होने चाहिए, जो गुठलियाँ पड़ जाती है ना हमारे दूध के अंदर कोई पाउडर डालते हैं तो, तो इस तरीके से हमें मिक्स करेंगे तो बिल्कुल भी इसमें लम्स नहीं दिखेंगे, नहीं रहेंगे, बिल्कुल मेल्ट हो जाएंगे। क्योंकि अभी तो ये ठंडा है तो ठंडे में अच्छे से इसको मेल्ट करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये बिल्कुल अच्छे से मेल्ट हो चुका है, जो हमारा दूध बन चुका है ये पूरा। तो आपको इसको जल्दबाजी में नहीं करना है, क्योंकि अच्छे से इसको मेल्ट करके ही करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं अच्छे से मिक्स हो चुका है। मैंने इसको गैस के ऊपर रख दिया है और मैंने गैस भी ऑन कर दी है। तो अब इसको हम पका लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसको पका के इतना गाढ़ा करना है कि ये दूध हमारा आधा हो जाए। तो बीच-बीच में हम चलाते भी रहेंगे और इसको हम मिक्स भी करते रहेंगे। और दोस्तों हमारे इंस्टाग्राम पे भी और फेसबुक पे भी हमें जाके फॉलो कर सकते हैं। और जो मैं वीडियो बनाती हूँ उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पे दे रखी है, तो वहाँ जा कर के भी आप नई नई वीडियोस देख सकते हैं। जो पहले की पुरानी वीडियोस हैं नई नई, वो भी आप ट्राई कर सकते हैं, बना सकते हैं।
तो यहाँ पे देख सकते हैं दूध को हम मैंने गैस के ऊपर चढ़ा दिया था, तो देख सकते हैं ये उकाल आने में ये उकाल आ चुका है। तो ये इसको अब पकाने में जो ये दूध है वो आधा ही हो जाए तब तक हमें पकाते रहना है इसको। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये पक चुका है, क्योंकि कंटिन्यू चलाते रहेंगे तो मैंने दूध वाला जो पाउडर डाला है ना वो नीचे नहीं चिपकेगा, तो इसलिए इस तरीके से हम कंटिन्यू इसको चलाते भी रहेंगे रहेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं ये उकाल आ चुका है और इस साइडों से इसकी जो मलाई है उसको हमें निकालते रहना है इस तरीके से, क्योंकि मलाई को ज़्यादा टाइम के लिए चिपकाएंगे तो ये बहुत ज़्यादा साइडों में चिपक के गाढ़ी हो जाएगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो मलाई हमारी बहुत ही अच्छी तरीके से दूध है जो बहुत ज़्यादा गाढ़ा होने लगा है और साइडों से मलाई भी बार बार चिपक रही है। तो इसको भी निकालते रहना है क्योंकि ये खुरचन वाली इसको रबड़ी बोल सकते हैं आप, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये अच्छे से इसमें कितने बबल्स आ रहे हैं, कितना गाढ़ा हो चुका है दूध हमारा। आपको दिख रहा होगा कि बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो चुका है ये पहले से, क्योंकि पहले से ही आधा ही हो चुका है। तो सिर्फ इसको पकाते पकाते रहना है इसको और साइडों से निकालते रहना है ताकि ज़्यादा एक्स्ट्रा जो मलाई है वो लग जाएगी तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी निकालने में। इस तरीके से तो हमें बीच बीच में इस टाइप से इसको निकालते भी रहना है। तो यहाँ पे आपको दिख रही हो कि मलाई से जब ये मलाई इसमें फिर से मेल्ट होने हो जाती है तो इससे जो हमारी रबड़ी बनेगी और जो गाढ़ी हो जाती है और उसका जो टेस्ट होता है ना वो थोड़ा अलग आने लग जाता है। और इसमें मैंने थोड़ी सी डाली है शक्कर, क्योंकि मीठा मैंने थोड़ा कम ही डाला है क्योंकि दूध वाला पाउडर मैंने लिया था तो वो थोड़ा मीठा ही रहता है, तो इसलिए मैंने मीठे का यूज़ थोड़ा कम ही किया है इसके अंदर। तो दोस्तों अब इसको और पका लेते हैं हम, सिर्फ इसको पकाता पका लगे लगातार इसको इसी टाइप से हमें पकाते रहना है ताकि जितनी पकाएंगे उतना हमारा जो दूध है वो गाढ़ा होता रहेगा और साइडों से जो मलाई चिपके तो उसको हमें निकालते भी रहना है। तो यहाँ पे आपको दिखा रही हूँ कि कितना गाढ़ा हो चुका है ये रबड़ी के लिए जो हमारी रबड़ी है। और जो मैंने चीनी इसके अंदर डाली थी, चीनी भी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। तो ये बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो चुकी है और चीनी भी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। तो अब हम थोड़ी देर में ही गैस को बंद कर देते हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो चुकी है पहले से। इस तरीके की देख सकते हैं जिससे खुरचन टाइप की रबड़ी हमारी हो चुकी है।
तो यहाँ पे देख सकते हैं ये बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो चुकी है। तो अब हम गैस को बंद करके और इसको बिल्कुल अच्छी तरीके से ठंडा कर लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट तरीके से इसको ठंडा कर लेते हैं। तो गैस को मैंने बंद कर दिया था और ये बिल्कुल अच्छी तरीके से ठंडा हो चुका है, देख सकते हैं। तो खुरचन वाली रबड़ी हमारी बनके तैयार हो चुकी है। यहाँ पे मैंने लिए कटोरा, तो कटोरे में हम देख सकते हैं बिल्कुल गाढ़ी गाढ़ी खुरचन टाइप की रबड़ी बन चुकी है, कितनी गाढ़ी हो चुकी है। तो इसको हम गर्मा बिल्कुल ठंडी हो चुकी, क्योंकि ये गर्मा गर्म तो बिल्कुल भी पसंद नहीं आती है, बिल्कुल ठंडी चिल्ड हो जाती है ना, तभी इसमें खाने का मज़ा आता है। तो मैंने सर्व कर लिया है इसको। तो यहाँ पे आपको दिख रही हो कि कितनी गाढ़ी बनी है, कितनी खुरचनदार बनी है। तो इसके ऊपर थोड़े से ड्राई फ्रूट डाल देते हैं। तो ड्राई फ्रूट में हम थोड़ी सी लिए हैं पिस्ता और डालेंगे केसर, ताकि ये दिखने में भी ज़्यादा टेस्टी दिखे और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्ट आए इसका खाने में। और देख सकते हैं कितनी गाढ़ी बनी है ये। तो आप मार्केट से अब लाना भूल जाएंगे, आप घर में ही बना करके खाएंगे इस तरीके से खुरचन वाली रबड़ी। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट्स करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, पास में बेल आइकन बटन है उसको भी आप प्रेस करना ना भूलें। और दोस्तों आपका कीमती समय देने के लिए भी और हमारा वीडियो देखने के लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, thank you.